हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त नितेश, स्वागत है आपका नितेश एजुकेशन फोरम में। आज की वीडियो में हम राष्ट्रपति, भारतीय राज्य व्यवस्था के राष्ट्रपति महत्वपूर्ण टॉपिक पे सभी संभावित प्रश्न देखने वाले 20 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आपका पहला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुसार देश का प्रथम नागरिक कौन होता है? आपके ऑप्शन है ए राष्ट्रपति, बी लोकसभा अध्यक्ष, सी प्रधानमंत्री या डी उपराष्ट्रपति। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति। भारतीय संविधान के अनुसार देश का प्रथम नागरिक कौन होता है? राष्ट्रपति। तो राष्ट्रपति के अगर अनुच्छेद, भारतीय संविधान के अगर हम अनुच्छेद देखते हैं तो अनुच्छेद बावन से अठहत्तर, अठहत्तर ये भारतीय राष्ट्रपति के बारे में इनमें तरतूद है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, भारतीय संविधान के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्तियाँ किसमें निहित होती है? आपके ऑप्शन ए प्रधानमंत्री, बी राष्ट्रपति, सी उपराष्ट्रपति या डी संसद। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी राष्ट्रपति में। संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? राष्ट्रपति में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, भारत के राष्ट्रपति के लिए आवश्यक योग्यता नहीं है, योग्यताएं नहीं है। आपके ऑप्शन है वह भारत का नागरिक हो, वह 35 वर्ष से अधिक आयु का हो, उसमें लोकसभा के सदस्य होने के निर्धारित सभी योग्यताएं हो, वह संसद के किसी सदन का सदस्य हो। इसमें नहीं है पूछा है, तो इसका ऑप्शन है ऑप्शन डी, वह संसद के किसी सदन का सदस्य हो, सदस्य हो नहीं, सदस्य नहीं हो। ये योग्यताएं दी है राष्ट्रपति के लिए। क्या क्या योग्यताएं? वह भारत का नागरिक हो, वह 35 वर्ष से अधिक आयु का हो, उसमें लोकसभा के सदस्य के लिए निर्धारित सभी योग्यताएं हो। यहाँ पे लोकसभा है, अगर उपराष्ट्रपति पूछा गया तो इसकी जगह सिर्फ राज्यसभा आएगा, इतना ही चेंज है योग्यताओं में, सिर्फ लोकसभा राज्यसभा, राज्यसभा उपराष्ट्रपति के लिए और लोकसभा राष्ट्रपति के लिए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, भारतीय संविधान के अनुसार तीनों सेनाओं का अध्यक्ष कौन होता है? आपके ऑप्शन है ए फील्ड मार्शल, बी उपराष्ट्रपति, सी राष्ट्रपति या डी थल सेना अध्यक्ष। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी राष्ट्रपति। भारतीय संविधान के अनुसार तीनों सेनाओं का अध्यक्ष होता है राष्ट्रपति। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, एक व्यक्ति राष्ट्रपति पद के लिए अधिकतम कितनी बार निर्धारित हो सकता है? आपके ऑप्शन है ए दो बार, बी तीन बार, सी चार बार या डी कोई सीमा नहीं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी कोई सीमा नहीं। भारत का राष्ट्रपति कितनी ही बार, अधिकतम कितनी ही बार निर्वाचित हो सकता है। अमेरिका का जो राष्ट्रपति है वो केवल दो बार अध्यक्ष रह सकते हैं, उनका कार्यकाल होता है चार वर्ष का, मतलब टोटल आठ वर्ष। और भारत के राष्ट्रपति का जो कार्यकाल होता है वो होता है पाँच वर्षों का, और वो कितनी ही बार, मतलब कोई सीमा नहीं, निर्वाचित हो सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, राष्ट्रपति पद के चुनाव संबंधी विवाद को किसे निर्देशित किया जा सकता है या किया जाता है? आपके ऑप्शन है ए संसद समिति, बी लोकसभा अध्यक्ष, सी निर्वाचन आयोग या डी सर्वोच्च न्यायालय। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी सर्वोच्च न्यायालय। अगर राष्ट्रपति के चुनाव में अगर कोई वाद विवाद होता है तो वो उस केस को हैंडल करते हैं, सर्वोच्च न्यायालय में जाते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्ष के लिए होता है? आपके ऑप्शन है ए छः वर्ष, बी पाँच वर्ष, सी चार वर्ष या डी सात वर्ष। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी पाँच वर्ष। भारतीय संविधान के तहत भारत का राष्ट्रपति का चुनाव पाँच वर्षों के लिए होता है, इसको एक कार्यकाल बोलते हैं। कितना होता है? पाँच वर्षों का। कलम अनुच्छेद, भारतीय संविधान के अनुच्छेद छप्पन ए के तहत, छप्पन ए में इसकी तरतूद है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, राष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचन मंडल में होते हैं कौन कौन निर्वाचन करता है या मतदान करता है? आपके ऑप्शन ए संसद के सभी सदस्य और विधानसभाओं तथा परिषदों के सभी सदस्य, ऑप्शन बी संसद के दोनों सदस्यों तथा विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, ऑप्शन डी संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्य मतलब लोकसभा और राज्यसभा के, ऑप्शन डी संसद के दोनों सदनों के सभी निर्वाचित सदस्य। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी संसद के दोनों सदस्य सदनों के सदस्य प्लस विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। ये राष्ट्रपति के निर्वाचन मतलब राष्ट्रपति का जब चुनाव होते हैं तब ये निर्वाचित करते हैं उनके लोकसभा और राज्यसभा दोनों के निर्वाचित सदस्य प्लस विधानसभा के निर्वाचित सदस्य। इसमें विधान परिषद के कोई भी सदस्य इन्वॉल्व नहीं होते। और हाँ, इसमें दो केंद्र शासित प्रदेश के सदस्य होते हैं, एक है दिल्ली और दूसरा है पौंडीचेरी। ये दो ही ऐसी केंद्र शासित प्रदेश है जहाँ पे विधानसभा अस्तित्व में है और उनके सभी निर्वाचित सदस्य, नाम निर्देशित नहीं, निर्वाचित सदस्य राष्ट्रपति चुनाव में भाग लेते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, संविधान के उल्लंघन के लिए राष्ट्रपति के विरुद्ध अभियोग कार्रवाई किसमें शुरू की जा सकती है? आपके ऑप्शन है ए लोकसभा, बी राज्यसभा, सी संसद के किसी भी सदन में या डी उच्चतम न्यायालय में। तो संविधान राष्ट्रपति के विरुद्ध जो महाभियोग की प्रक्रिया है वो संसद के किसी भी सदन में चालू की जा सकती है या शुरू की जा सकती है। कलम होगी महाभियोग की कलम है सिक्सटी वन, इकसठ, अनुच्छेद इकसठ, अनुच्छेद इकसठ में महाभियोग की तरतूद है जिसके अनुसार राष्ट्रपति को बाहर किया जाता है संसद के किसी भी सदन में। अभी समझिए, आगे उन्होंने जो महाभियोग है वो राज्यसभा में पहले राज्यसभा में शुरू किया, तो ये राज्यसभा में शुरू किया तो लोकसभा इसकी कार्रवाई करेगा, चौकसी करेगा, क्या करेगा? कार्रवाई करेगा। अगर ये लोकसभा में शुरू किया हुआ तो राज्यसभा मतलब दूसरा सदन इसकी कार्रवाई करेगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्यों जांच करेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? आपके ऑप्शन है A America, B Canada, C Japan या डी आयरलैंड। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए अमेरिका। राष्ट्रपति पर महाभियोग की जो प्रक्रिया है वो अमेरिका से ली गई है। महाभियोग के कल अनुच्छेद मैंने आपको अभी बताया, अनुच्छेद इकसठ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, राष्ट्रपति को निम्नलिखित में से कौन पद और गोपनीयता की शपथ दिलाता है? आपके ऑप्शन है भारत के मुख्य न्यायाधीश, बी प्रधानमंत्री, सी अटॉर्नी जनरल या डी महाधिवक्ता। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए भारत के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति को गोपनीयता और पद की शपथ शपथ दिलाते हैं। और राज्यपाल, राज्यपाल को कौन दिलाता है? तो उच्च न्यायालय के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, क्यों हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, दोनों एक ही बात है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, यदि भारत के राष्ट्रपति त्यागपत्र देना चाहते हैं तो वह अपना त्यागपत्र किसे देंगे? आपके ऑप्शन है ए भारत के मुख्य न्यायाधीश को, बी भारत के उपराष्ट्रपति को, सी भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त को, या डी भारत के प्रधानमंत्री को। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी भारत के उपराष्ट्रपति को। अगर राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र देना चाहे तो उपराष्ट्रपति को देंगे, और अगर उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र देना चाहे तो राष्ट्रपति को देंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, मुख्यमंत्री राज्यपाल को देते हैं और जो राज्यपाल है वो राष्ट्रपति को देते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, भारत के चौथे राष्ट्रपति थे, भारत के चौथे राष्ट्रपति थे। आपके option A V V Giri, B doctor Rajendra, doctor S Radhakrishnan, Fakhruddin Ali Ahmed या डॉक्टर जाकिर हुसैन। तो इसका सही answer option A V V Giri, Bharat के चौथे राष्ट्रपति थे। अगर इनका हम कार्यकाल देखते हैं तो 1969 से 1974 भारत के चौथे राष्ट्रपति थे। अभी हम थोड़े भारत के सभी राष्ट्रपतियों की सूची देखने वाले हैं। तो भारत के पहले राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, 1950 से बासठ तक दो बार, दो बार राष्ट्रपति रहे थे। पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद, दूसरे सर्वपल्ली राधाकृष्णन दूसरे राष्ट्रपति, सी जाकिर हुसैन तीसरे नंबर के जाकिर हुसैन, चौथे नंबर पे हैं वी वी गिरी जो अभी पीछे क्वेश्चन पूछा गया था, ये चौथे नंबर के 1969 से 74। पांचवें राष्ट्रपति थे फखरुद्दीन अली अहमद, छठवें थे नीलम संजीव रेड्डी, नीलम संजीव रेड्डी ये एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति थे जो बिना विरोध, बिन विरोध, बिन विरोध जीते थे। सातवें नंबर पे थे ज्ञानी जैल सिंह, कार्यकाल था 1982 से 1987। आठवें नंबर थे रामास्वामी वेंकटरमन, नौवें नंबर पर शंकर दयाल शर्मा बानवे से सत्तानवे। दसवें नंबर पे थे कोचल रिन नारायण सत्तानवे से 2002, अटल बिहारी वाजपेयी कार्यकाल में ये राष्ट्रपति थे। ग्यारहवें नंबर पे थे एपीजे अब्दुल कलाम 2002 से 2007। एपीजे अब्दुल कलाम भारत के ग्यारहवें मुख्य राष्ट्रपति थे। बारहवीं थी प्रतिभा पाटिल, भारत की पहली महिला राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल बारहवें नंबर पर, दो हज़ार कार्यकाल है 2002 से 2012। तेरहवें नंबर के राष्ट्रपति थे प्रणब मुखर्जी 2012 से 2017। और अभी जो है चौदहवें राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद 2017 से। रामनाथ कोविंद ये भारत के चौदहवें, याद रखना है, चौदहवें राष्ट्रपति हैं 2017 से। कार्यकाल कितना होता है? 5 वर्ष का। पहले राजेंद्र प्रसाद, सबसे ज़्यादा कार्यकाल मतलब सबसे ज़्यादा टाइम के लिए राजेंद्र प्रसाद थे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, सबसे लंबे समय तक भारत के राष्ट्रपति रहे। आपके ऑप्शन है doctor Rajendra Prasad, B doctor S Radhakrishnan, C doctor Zakir Hussain या डी वी वी गिरी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए राजेंद्र प्रसाद। सबसे ज़्यादा कार्यकाल के लिए कौन रहे? राजेंद्र प्रसाद। हमने अभी पीछे देखा है कार्यकाल कितना है, पचास से बासठ, मतलब टोटल बारह साल तक।
उन्नीस सौ पचास से बासठ तक, टोटल बारह साल, सबसे ज़्यादा कार्यकाल राजेंद्र प्रसाद, भारत के पहले राष्ट्रपति। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, भारतीय राष्ट्रपति के सर्वसम्मति से चुने जाने का अभी तक एकमात्र उदाहरण है। सर्वसम्मति के सम्मति से चुने जाने वाला मतलब बिन विरोधी। आपके ऑप्शन है A doctor Rajendra Prasad, B doctor S Radhakrishnan या डॉक्टर जाकिर हुसैन या option D doctor Neelam Sanjiva Reddy. तो इसका सही answer option D doctor Neelam Sanjiva Reddy. Bharat के एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति जो सर्वसम्मति से चुने जाने वाले, नीलम संजीव रेड्डी। अगर नीलम संजीव रेड्डी का हम कार्यकाल देखेंगे तो 1977 थे 1982 हमने पीछे देखा, ये भारत के कितने नंबर पे के छठे नंबर के राष्ट्रपति थे नीलम संजीव रेड्डी, सत्यात्तर थे बयासी कार्यकाल इनका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? आपके ऑप्शन है Sardar Vallabhbhai Patel, B doctor Rajendra Prasad, C doctor S Radhakrishnan या डी पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो इसका सही answer option B doctor Rajendra Prasad. स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अभी हमने कार्य कार्यकाल देखा उन्नीस सौ पचास से बासठ तक, सबसे ज़्यादा कार्यकाल या लंबे समय तक ये राष्ट्रपति थे भारत के। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति करता है? आपके ऑप्शन है भारत का महान्यायवादी, नियंत्रण व महालेखा परीक्षक मतलब कैग, ऑप्शन डी एक राज्य का राज्यपाल या उपयुक्त सभी। तो भारत के जो राष्ट्रपति हैं वो उपयुक्त सभी, सभी की नियुक्ति करते हैं। इनमें क्या क्या आएगा? भारत के महान्यायवादी, नियंत्रण व महालेखा परीक्षक, एक राज्य का राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, सुप्रीम कोर्ट की मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, हाई कोर्ट के जो न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, भारत के निर्वाचन आयुक्त जो होते हैं मुख्य निर्वाचित आयुक्त उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। तो चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे, किसी भी अभियुक्त की फांसी की सजा को बदलने या कम करने की करने का अधिकार किसे दिया गया है? आपके ऑप्शन ए राष्ट्रपति को, बी प्रधानमंत्री को, सी मुख्य न्यायाधीश को या डी लोकसभा अध्यक्ष को। तो किसी भी व्यक्ति की फांसी की सजा बदलने का अधिकार या राष्ट्रपति को दिया गया है। किसको दिया गया? राष्ट्रपति को। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार प्राप्त नहीं है कि वह क्षमा प्रदान करे, न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाए, आपातकाल की घोषणा करे या अध्यादेश जारी करे। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, न्यायालय के न्यायाधीशों को नहीं हटा सकते हमारे राष्ट्रपति और बाकी सभी कर सकते हैं। उनको समाधान का अधिकार भी है, आपातकाल की घोषणा भी कर सकते हैं वो, या अध्यादेश भी जारी कर सकते हैं। आपातकाल की घोषणा कलम तीन सौ बावन। भारत के राष्ट्रपति यह अधिकार सर्व न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने के प्रोसेस को बोलते हैं महाभियोग।
अभी हमने पीछे देखा महाभियोग, कलम या अनुच्छेद, हिंदी में अनुच्छेद, अनुच्छेद इकसठ, इसके हिसाब से सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जाता है, जो हाई कोर्ट है उनके न्यायाधीशों को हटाया जाता है, भारत के मुख्य न्यायाधीश को हटाया जाता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, निम्नलिखित में से कौन हमारे देश के दोनों में से किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता? आपके ऑप्शन है प्रधानमंत्री, बी वित्त मंत्री, सी राष्ट्रपति या डी रेलवे मंत्री। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी राष्ट्रपति। राष्ट्रपति लोकसभा और राज्यसभा दोनों सदनों के ही सदस्य नहीं होते। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, युद्ध की घोषणा या शांति का फैसला करने में कानूनी रूप से सक्षम है। आपके ऑप्शन है राष्ट्रपति, बी संसद, सी मंत्रिपरिषद या डी प्रधानमंत्री। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति। युद्ध की घोषणा या शांति का जो फैसला होता है वो कानूनी रूप से जो सक्षम है वो राष्ट्रपति है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आज की वीडियो में हमने देखा राष्ट्रपति से सभी संभावित प्रश्न। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही वीडियो और देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। तो जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद।